भारत में दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव होगा जिसमें 100 करोड लोग वोट डालने वाले हैं और इस बार चुनाव प्रचार में राजनीती का एक अनोखा वीडियो गेम आपको देखने को मिलेगा ये वीडियो गेम की बात हम चूँ कर रहे हैं क्योंकि ये वर्च शुरू होते होते प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने अपना एक बड़ा स्पेशल वीडियो रिलीज किया जिसमें वो आयोध्या के एक दलित परिवार के घर जाकर उनके साथ चाय पी रहे हैं दूसरी तरफ राहूल गांदी और सुनिया गांदी ने भी अपनी रसोई से एक नया वीडियो जारी किया जहां वो मुरब्बा बनाने की विधी लोगों को बता रहे हैं ये वो राहूल गांदी का वीडियो आप देख लीजिए जनता के बॉक्स आफिस पर इन दोनों में से कौन सा वीडियो सुपर हिट रहा किसने आपके दिल को चुआ आज हम इसका भी एक विशलिशन करेंगे लेकिन पहले आप इन दोनों वीडियो को देखिए ये दो ऐसे वीडियो हैं जिसमें दो अलग अलग पार्टियों के नेताओं ने ये वीडियो बनाए है उनकी विचारधारा उनकी सोच बिलकुल अलग है और उनका स्टाइल भी बिलकुल अलग है पहले आप ये वीडियो देखिए और फिर इसका विश्रेशन करेंगे लगियो Jugा, लगियो! कि लगियो स्मधियो, लगियो, लगियो! लग हो, आसा के अबती दीवियोन, लगियो फिरागी भियोन तो आप सूरत के पिता जी है अच्छा और यह कौन है मालूम है मैं क्यों आया हूँ आपके घर है मेरा मालूम है ऐसा है कि हमने देश में आपका नंबर लग गया दस करोड मिला है तो इसके घर जाओंगा तो पोले पाई आयोद्यम ही मिला है जी माला का चलो भाइब मेरा के घर चले है अच्छा होगा आप मेरे गार पादा तो क्या पकाती हो इस पर अभी तो आद डाल चाओल सब्जी पकाए है आपके लिए चाय बनाए है जाय बनाए पिलाओना पिर पिल जाता है अजय पैकेट आला मंगाता है है अब आप मिठी चाही पीते हैं हमसे मीठी हो यह जाती मालू नहीं कहते है तो मेरा आपको कह कहल आप मिला है इस कृफले कहां रहते हैं पहले जोपड़ी था यह हम जब अ acquire कशे किन साल हो गया किस अच्छा विचलिक बिल केतना अता होगा जारता है मैंने का सो अरपय दो सू ऐसे हां अगी कि और गैस कब से मिला है यह कल मिल गए आठास तो गैस कम चलाना आता है यह कल स्रिक इतफ लिया हो पहले से चाती थी लेघा कुना हमच हां प्रकति जला वालों करना थे मिल गया उसे एक प्रफीदफित व्ला तो अभी तो आपको बहुत फाइदा हो जाए ताइम बच जाएगा बच्चे अच्छे को थोड़ा टाइम देंगे तो मेरा जब कुछ काम बाम भी करती है जी फूल बेचते हैं जी कहां पर बेचते हैं ने घाड पको लोग बहुत आते होंगे जी हां आप तो फूल कम बिजली मिली घर मिला अनाज मिला वा और पानी मिल गया पानी जी मिलता है अब नए ने बहुत आप अप तो बहुत प्रुसाइब आप नो बयाने कर सकते हैं तो उम्मीदी नहीं किये थे कि हमारे घर फ़ज्मान इंप अब दो कि आपकंगा बन गए आं यह तो आपकी जैसे कलपनादि नहीं जी हो ङे र 선택 है पहले हो लग-शर मिल की में 낮 फिर फीलग पचाशं आया था तब देड़ लग है फिर 5 इन जी है कि किसी को रिश्वत नहीं हमने किसी को किसी को आगर के तुम को मकाम देने के पंदराजर वे मुझे दो नहीं किसी को मैं नहीं नहीं दिया एक भी रुपय नहीं दिया जाए बहुत अची वनाई है और मैं चाय वाला हुझे मुझे पता रहता है कि चाय कैसी बाती है होग слушाय। के जाएक्ष स्थो का देना लिंग deed दो सतन सित्थे फम्हण्व रही है मुझे हैं? के जाएक्ष नहती है in canada हुट्ख यह कि तो क्कुट कैसे प्ट्रेश जख आप अढ़ली आइब शोंटे है अप्रिक्ष्यारीजे करें प्रिक्ष्यारी नियां इस हैस निया मुझेशना इस निया यह थाकरप्ष्यान इस हैस उया है, इस्तली आपते बाल बाल वस्तली है एंजे एंज को फिर्सेबिता सब्सक्राइब आंगी पिरसे दूहे डिटेब के तूधी इतो तो तो ये से ठ्वयत प्राइब आपस तरुझ तर वे अपले के पिकिनलो तो आवत्ति अपलिगा सो आवते प्लेड मैंजम कर देंक एंवीड कर दें है तो आप समय हो दोनोग कर। आपनापक्षण जब बातको जड़ा हुआ जब शबागेटेटी जब वेखिए जब बिलागे तेटी जब एक राहु जब एक वियांक है करणा एच्छल नाएफ जब जब एक एक डियांक है जब करणा एक डायच देखिए झाल झाल प्रदान मंत्री मोधी और राहूल गांधी के और सुनिया गांधी के इस वीडियो में अंतर क्या है अंतर तो आपने भी महसूस कर लिया हुगा दोनों में क्या अंतर दिखाई दे रहा है प्रदान मंत्री मोधी के वीडियो में एक गरीब दलित परिवार का चितरन है जिसमें मीरा मांजी नाम की एक महिला अपने परिवार के साथ प्रधान मंतरी मोधी को बता रही है कि उन्हें सरकारी योजनाओं की वज़े से कैसे घर भी मिल गया, सिलेंडर मिल गया, चूला मिल गया, पानी, बिजली जबकि राहुल गांधी के वीडियो में वो स्थिती दिखती है, जिसमें संघर्ष रोटी, कपड़ा और मकान का नहीं है बलकि इसमें संघर्ष ये है कि संत्रे का स्वादिष्ट मुरब्बा कैसे बनाया जाए यानि यहां जो चुनोतियां हैं दोनों वीडियो में अलग अलग है एक में तो जीवन में जो बुनियादी सुविधाएं हैं, उन्हें कैसे लेना है, यही बहुत बड़ी चुनोती है दूसरे में इस तरह की कोई चुनोती आपको नजर नहीं आती प्रधान मंतरी मोदी के वीडियो से इस देश के करोणों आम लोगों को यह संदेश मिलता है कि उनके पास एक ऐसा प्रधान मंतरी है, जो उनकी जरूरतों के बारे में दिन रात सोचता है और उन्हें समझता भी है उसे पता है कि लोगों को क्या चाहिए और उनके लिए क्या काम करने है जबकि राहूल गांधी के वीडियो में आपको वो कनेक्ट जनता के साथ दिखाई नहीं देता क्योंकि जनता की आज भी समस्या ये नहीं है कि कैसे मुरब्बा बनाया जाए प्रदान मंतरी मूदी अपने वीडियो में अपने जिन योजनाओं की बात कर रहे हैं राहूल गांधी को और सुनिया गांधी को असल में उन पर बात करनी चाहिए थी या लोगों को ये बताना चाहिए था कि अगर वो सरकार में आए तो वो लोगों के लिए इस से बहतर और क्या करेंगे लेकिन वो ऐसा ना करके मुरब्बा बनाने की विधी बता रहे हैं और राजनीती के लिए गेर राजनीतिक वीडियो बना रहे हैं और हमें लगता है कि उनकी रनीती शायद सही ना हो, ये वीडियो कहने को तो बहुत सारे लोग इसे कहेंगे कि बहुत क्यूट वीडियो है, बिल्कुल सही बात है, ये बड़ा क्यूट वीडियो है, जिसमें आपको एक पुत्र और उसकी मा के बीच में जो एक रिश्टा है, वो आपको देखने को मिलता है, लेकिन एक वीडियो में गैस, बिजली, घर, अनाज, पानी, शोचाले, आपको दिखाई दे रहा है, जो बुनियादी समस्याएं हमारे देश की, दूसरा, प्रधान मंत्री मुदी चाय पी रहे हैं उनके साथ बैठ कर और उनको कह रहे हैं क पिर एक और दलित गरीब के घर पर जाता है, इन दोनों वीडियो में आपको दो अलग-अलग दिखाई देती है, एक दिखाई देती है, जो बड़े समध्रांत परिवार की दुनिया है, और दूसरी एक गरीब जनता की दुनिया, एक में एक नेता ऐसा है, जो अपना नया वर्ष गरीब लोगों के बीच मनाता है दूसरा नेता ऐसा है जो नचा वर्ष मनाने के लिए विदेश जाता है एक बड़ा फर्क ये भी है एक ऐसा रिश्टा जो खूब का रिश्टा नहीं है देखे पृधान मंतरी मोदी और इस महिला के बीच में खून का रिष्टा नहीं है गरीबी का रिष्टा है एक विनम्र प्रधानमंत्री और गरीब जनता के बीच का एक रिष्टा है लेकिन दूसरे वीडियो में आपको एक पारिवारिक रिष्टा देखने को मिलता है ये रिष्टा परिवार के बीच का रिष्टा है और एक बड और दूसरा वीडियो अंग्रेजी में है जिस सर्फ भारत के गिने चुने अमीर लोग कनेट करेंगे